A very good morning dear students, this is Bharti Pandey and welcome to aapkistudy dot com. आज हम न्यू टॉपिक स्टार्ट करेंगे। आज की क्लास में हम सीटिंग अरेंजमेंट एंड पजल्स करेंगे। सीटिंग अरेंजमेंट में क्या होगा कि बहुत क्वेश्चंस जो होंगे वो सेट ऑफ वर्ड्स में होंगे, उसे पढ़ करके हमें उसे अरेंज अरेंज करना पड़ेगा। बहुत टाइप के सीटिंग अरेंजमेंट्स आएंगे, सर्कुलर होगा, लीनियर हो सकता है, पैरेलल लाइन, रो में स्ट्रेट लाइन होगा, रो में अरेंज करना होगा, या एक सेंटर टेबल हो, सर्कुलर टेबल हो, उसमें फेस सेंटर की ओर हो, बाहर की ओर हो, बहुत टाइप के क्वेश्चंस होंगे, उसे हम सॉल्व करेंगे। कुछ इसके बेसिक कॉन्सेप्ट को देखते हैं कि इसका बेसिक कॉन्सेप्ट क्या होगा। टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस देखते हैं हम। हमारे क्वेश्चंस कैसे होंगे। फर्स्ट तो हमारा हो सकता है based on bounded bodies. Bounded bodies मतलब क्या हो गया? मतलब हो गया सर्कल, रेक्टेंगल, ट्रायंगल या फिर स्क्वायर एक्सेट्रा। दूसरा क्या होगा? Based on linear body. Linear body में क्या आएगा? स्ट्रेट लाइन आएगा, स्ट्रेट लाइन, या फिर आएगा दूसरा पैरेलल, पैरेलल लाइन। मतलब एक रो में अरेंज करना है, या दूसरा होगा कि एक दूसरे के ऊपर फेस करके बैठे हुए हैं तो ये पैरेलल है, ऐसे हो। या पैरेलल में ऐसा भी हो सकता है कि दोनों एक दूसरे के तरफ बैक करके बैठे हुए हैं, तो अरेंज करना होगा। इसे सर्कल में क्या होगा, जैसे हम सर्कल का देखते हैं, सर्कल में क्या होगा, ऐसे ऐसे सर्कुलर सर्कुलर टेबल हो सकता है या कुछ भी हो सकता है, उसमें या तो सारे लोग सेंटर की ओर फेस किए होंगे या फिर अवे फ्रॉम सेंटर होगा फेस, ऐसा अरेंजमेंट हो सकता है। रेक्टेंगल, ट्रायंगल, स्क्वायर में भी इसी टाइप का हो सकता है। बस जैसे यहाँ इस सब की बातें करें तो इसमें क्या होगा, सेम ही होगा, बस इसमें कॉर्नर आ जाएगा। सर्कल में कॉर्नर नहीं होता और इसमें कॉर्नर भी मेंशन किया होगा कि कॉर्नर में कोई बैठे हुए हैं, और फिर इसमें भी सेम होगा कि सेंटर की ओर फेस है या अवे फ्रॉम सेंटर है, बस एक एडिशनल क्या आ जाता है, कॉर्नर आ जाता है। अवे फ्रॉम सेंटर क्या होगा, ऐसे होगा, सेंटर से बाहर की ओर फेस है।
अवे फ्रॉम सेंटर हुआ, सेंटर से बाहर की ओर फेस है। सेम ट्रायंगल में भी होगा, स्क्वायर में भी होगा, सारे में कॉर्नर आएंगे। साइड की बात होगी कि साइड में बैठे हुए हैं, कॉर्नर में बैठे, सर्कल में बस कॉर्नर नहीं होगा, सर्कल में बस अवे फ्रॉम सेंटर या फेसिंग टू the centre यही लिखा हुआ होगा, ठीक है। इससे रिलेटेड हम एक एक करके सारे बेस्ट क्वेश्चंस को हम सॉल्व करेंगे। हम सर्कल से स्टार्ट करते हैं, आइए। ये प्रॉब्लम सर्कुलर बेस्ड है। L M N O P Q and R are sitting around a circle facing the centre. वो लोग एक सर्कल के अराउंड बैठे हुए हैं और सेंटर की ओर फेस है। L M N O P Q and R, O is sitting between N L and R. तो इसका कैसे बनेगा? एक सर्कल है, इसके अराउंड ये लोग बैठे हुए हैं और फेस कितना है? सेंटर की ओर फेस है। टोटल सेवन है, तो हमने सेवन अरेंज कर दिया। एक दो तीन चार पाँच छः सात, एट रहता तो एक यहाँ भी देते। अब बोल रहा है O is sitting between L and R. Suppose O यहाँ है, एल और आर के बीच में है, तो इसका पॉसिबल डायग्राम ये भी हो सकता है, या हो सकता है ओ यहाँ है और आर यहाँ हो, एल यहाँ हो, ऐसा भी तो हो सकता है। जरूरी नहीं है, ये तो मेंशन किया हुआ नहीं है कि लेफ्ट में एल है या राइट में एल है। तो ये भी हो सकता है एल आर यहाँ भी रख सकते हैं और एल आर इधर भी रख सकते हैं। तो इसका पॉसिबल डायग्राम क्या क्या होगा वो दोनों हम बनाएंगे। एक तो ये डायग्राम है, दूसरा हम एक और डायग्राम बनाएंगे, सेंटर की ओर फेस रहेगा। टोटल सेवन हो गए। सपोज ओ अगर यहाँ है तो एल और आर के बीच में है, ये, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। आगे और देखेंगे, Q is second to the right of R. Q जो है वो second to the right of R, R यहाँ है उसके सेकेंड राइट में, सेंटर की ओर फेस है तो राइट इधर होगा और फर्स्ट नहीं सेकेंड राइट में Q है। यहाँ अगर R है तो फर्स्ट नहीं सेकेंड राइट में Q है, तो यहाँ Q कैसे होगा, यहाँ L पहले से है, इसलिए ये डायग्राम आगे और नहीं बढ़ रहा है, तो ये डायग्राम हमारा कैंसिल हो गया, यही हमारा सही है। अब यही आगे इसी से आगे बढ़ेंगे। फिर क्या है, P is second to the right of Q. जितने पॉसिबल डायग्राम होंगे हम उसे बनाएंगे और दोनों डायग्राम से हम आगे बढ़ेंगे। जहां जो डायग्राम रुक जाएगा उसे काट देंगे और जो डायग्राम है वो जो सही होगा उसी से फिर आगे बढ़ेंगे। ये डायग्राम हमारा नीचे वाला ये आगे जा कर के मैच नहीं करने लगा, क्योंकि वहां लिखा हुआ था आर, मैंने यहाँ किया था पहले में, तो आर के सेकेंड राइट में तो एल पहले से ही था, तो हम क्यू को यहाँ पे कैसे बैठाते, इसलिए हमारा यही डायग्राम सही होगा। फिर क्या है, P is second to the right of Q. Q यहाँ है, सेंटर की ओर फेस है, राइट इधर होगा और सेकेंड राइट यहाँ आएगा और यहाँ P को अरेंज करेंगे। फिर N is not an immediate neighbour of R. R का इमीडिएट नेबर एक इधर होगा या इधर होगा, तो यहाँ तो पहले से बैठा हुआ है, ये खाली है, तो N यहाँ पे नहीं आ सकता। N is not an immediate neighbour of R. N यहाँ नहीं आएगा तो N कहाँ आएगा, एक जगह यहीं बचा हुआ है तो N यहाँ आएगा। अब कौन बच गया, L भी है, O भी है, R भी है, Q है, N है, P है, P Q R L O N सब है, M बच गया, तो M एक ही जगह बचा हुआ है इसलिए M यहाँ आ जाएगा। अब फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, which of the following is not correct. ये जितने सारे ऑप्शन दिए हुए हैं इसमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट नहीं है। तो फर्स्ट में है R is second to the right of L. R is second to the right of L. L के सेकेंड राइट में आर है, हाँ है, तो ये करेक्ट है। फिर बोल रहा है M is second to the left of N. N के सेकेंड लेफ्ट में एम है, हाँ है, तो ऑप्शन बी भी करेक्ट है। फिर क्या कह रहा है, L sits exactly between O and P. O और पी के एग्जैक्टली बिटवीन में एल है, हाँ एल ओ और पी के एग्जैक्टली बिटवीन में आ रहा है, तो ये भी सही है। फिर लास्ट में क्या बोल रहा है, P and M are immediate neighbours. P और एम क्या इमीडिएट नेबर है? नहीं, इसके नेबर कौन है, एल हो सकता है और एन हो सकता है, बट एम नहीं है। पी का इमीडिएट एम नहीं है, तो क्या हो गया, ऑप्शन डी हमारा। बोल रहा है which one of which of the following is not correct, तो ऑप्शन डी का जो सेंटेंस है वो करेक्ट नहीं है। ये तो हमारा आंसर क्या आया, ऑप्शन डी आएगा। हमारा आंसर क्या हो गया, ऑप्शन डी, क्योंकि ए बी सी में जो सेंटेंस लिखे हुए हैं वो बिल्कुल करेक्ट है और डी मैच नहीं कर रहा है, इसलिए हमारा आंसर हुआ ऑप्शन डी। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन टू हमारा क्या कह रहा है कि how many persons are seated between L and Q. L और क्यू के बीच में कितने सारे पर्सन बैठे हुए हैं। If we count anti clockwise L to Q, L से क्यू के बीच में कितने सारे पर्सन आएंगे अगर हम एल से क्यू एंटी क्लॉकवाइज जाएंगे। एल से क्यू हम इधर भी जा सकते थे, इधर भी जा सकते थे। अगर हम इधर से काउंट करेंगे तो टू आएगा और इधर से काउंट करेंगे तो वन टू थ्री आएगा। लेकिन यहाँ मेंशन किया हुआ है कि एंटी क्लॉकवाइज एल से क्यू जाने में कितने पर्सन बैठे हुए हैं, तो एल से क्यू जाने में कितने आ रहे हैं, वन टू थ्री। तो क्या हो गया हमारा आंसर, ऑप्शन सी हमारा आंसर हो गया थ्री।
इसमें वही अगर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लिखा हुआ रहता है एल से क्यू तो हमारे कितना आता? टू। कितने मेंबर आते? टू आते। फिर इसी का नेक्स्ट थ्री नंबर हम देखते हैं। फिर इसका थ्री क्या बोल रहा है? Who is immediate left of P. ये जो हमने डायग्राम बनाया है इसमें इमीडिएट लेफ्ट, पी के इमीडिएट लेफ्ट में कौन है? तो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि यहाँ पी है और पी अगर सेंटर की ओर फेस किया हुआ है तो उसका राइट इधर होगा और लेफ्ट ऊपर की ओर होगा। तो उसके इमीडिएट लेफ्ट में कौन आ रहा है? एन। हमारा कौन आ रहा है? एन आ रहा है हमारा इमीडिएट लेफ्ट में। तो हमारा आंसर हो गया ऑप्शन बी, एन हमारा करेक्ट आंसर आएगा। इमीडिएट लेफ्ट में पी का कौन है? एन है। क्वेश्चन फोर को देखिए, who is second to the right of O. O के, ओ कहाँ है हमारा? यहाँ है और फेस सेंटर की ओर है तो उसका राइट इधर होगा। और second right, who is the second to the right of O. O के राइट के सेकेंड में कौन है? First second. Second right में क्या आ गया हमारा? एम आ गया। क्या आ गया? एम। ओ के सेकेंड राइट में कौन है? एम। हमारा ऑप्शन ए आ गया, करेक्ट होगा हमारा option A. Who is the second to the right of O? O है, ओ का राइट इधर होगा, सेकंड में क्या आ रहा है? एम आ रहा है। हमारा ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा एम। क्वेश्चन फिफ्थ हमारा क्या है? Which of the following is O's position with respect to M in the clockwise direction. ये जो ऑप्शन दिए हुए हैं इसमें ओ का पोजीशन क्या होगा with respect to M. M के रिस्पेक्ट में ओ का पोजीशन निकालना है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो एम हमारा कहाँ बैठा हुआ है? एम हमारा यहाँ है, एम हमारा यहाँ है और क्लॉकवाइज डायरेक्शन क्या होगा? इधर। और एम के रिस्पेक्ट में हमें ओ का पोजीशन बताना है। तो ओ एम के रिस्पेक्ट में क्या हो रहा है? एम का इधर लेफ्ट आएगा क्योंकि फेस सेंटर की ओर है, तो एम का लेफ्ट इधर हुआ, तो फर्स्ट सेकेंड, सेकेंड लेफ्ट होगा। क्या होगा? सेकेंड लेफ्ट। तो सेकेंड लेफ्ट हमारा ऑप्शन में कहाँ है? तो ये हमारा आंसर होगा। M N A D J V and R are sitting around a circular table facing to the center but not necessarily in the same order. एक सर्कुलर टेबल की ओर फेस करके ये बैठे हुए हैं, but M N A D J V and R करके लिखा हुआ है, तो जरूरी नहीं है कि इसी ऑर्डर में बैठे हुए होंगे, वो किसी भी ऑर्डर में एक सर्कुलर टेबल में सेंटर की ओर फेस करके बैठे हैं। तो V is third to the right of J, इसका सबका पोजीशन हम देखते हैं क्या आता है। सेंटर की ओर सभी के फेस हैं, तो सेंटर की ओर ऐसे पहले फेस बना लेते हैं। टोटल सेवन है, one two three four five six and seven, seven person है तो सेवन हो गए, one two three four five six seven, seven हो गए। V is third to the right of J. Suppose J यहाँ है तो उसके राइट, राइट अगर जे और सेंटर की ओर फेस है तो उसका राइट इधर होगा और उसके थर्ड में वी बैठा हुआ है, वन टू थ्री, तो यहाँ पे वी बैठा हुआ है। N is four to the right to the left of R, तो हमें आर का भी पोजीशन पता नहीं है। फिर नेक्स्ट क्या है, R is on the immediate right of J. अब लिखा हुआ है आर जो है वो जे के इमीडिएट राइट में है, तो इमीडिएट राइट इधर आएगा और यहाँ पे आर है। अब है N is fourth to the left of R, N जो है वो उसके फोर्थ पोजीशन पे है, लेफ्ट, लेफ्ट में फोर, तो आर का फेस इधर है सेंटर की ओर, तो उसका लेफ्ट इधर होगा, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, और यहाँ पे कौन है, एन। फिर है A is fourth to the right of D, D का हमें अभी पोजीशन नहीं पता। फिर D is not an immediate neighbour of V, V का इमीडिएट नेबर नहीं है, मतलब डी यहाँ पे नहीं होगा। तो डी कहाँ कहाँ हो सकता है, डी हो सकता है यहाँ हो सकता है या डी यहाँ हो सकता है। पहले डी को हम यहाँ करके पुट करके देखते हैं। तो डी अगर यहाँ हुआ तो fourth to the right of D, A जो होगा वो फोर्थ राइट में होगा। तो अगर डी यहाँ है तो उसका right first second third fourth, तो यहाँ पे ए की बात हो रही है कि ए यहाँ होगा। अगर हम सपोज डी को यहाँ नहीं, यहाँ भी तो डी हो सकता है, ये भी पोजीशन हमारा खाली है, तो अगर डी यहाँ है तो first second third fourth, fourth right में ए को यहाँ करना होगा, जबकि ये पोजीशन खाली नहीं है, इसलिए डी यहाँ नहीं, डी यहाँ होगा, फिर फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ में ए रहेगा। ठीक है, फिर क्या है, वो सारे हो गए, अब हमारे बच गए एम, डी हो गया, जे हो गया, आर हो गया, ए हो गया। अब हमारा ये, ये पोर्शन खाली है और सारे हो गए, बस एम बचा हुआ है, तो एम हमारा यहाँ आ जाएगा इस पोजीशन पे। अब है what is M's position with respect to R, R के रिस्पेक्ट में एम का क्या पोजीशन है, तो आर के रिस्पेक्ट में एम इधर से भी काउंट हो सकता है और इधर से भी, क्योंकि क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज यहाँ पे मेंशन किया हुआ नहीं है। तो आर के रिस्पेक्ट में एम का पोजीशन इधर से सेकेंड आ रहा है और इधर से first, second, third, fourth, fifth आ रहा है। तो यहाँ ऑप्शन में सेकंड की बात कहीं नहीं की गई है, एक है फिफ्थ की बात हो गई है, तो ये हमारा आंसर होगा। हमें चेक करने की भी जरूरत नहीं है क्योंकि सारे में फोर्थ और थर्ड की बात है, तो इधर से सेकंड और इधर से फिफ्थ आ रहा है, या तो सेकंड हो सकता है या फिफ्थ हो सकता है। तो यहाँ पे फोर्थ और थर्ड की बात हुई है, वो नहीं हो सकता, ये फिफ्थ ही होगा। हम चेक भी कर सकते हैं, fifth to the right, fifth to the right, right में फिफ्थ आ रहा है, हाँ ये ए का इधर राइट होगा, ये आर का इधर राइट होगा और first, second, third, fourth, fifth, fifth में क्या आ रहा है एम, आर के रिस्पेक्ट में फिफ्थ टू द राइट में एम है, तो हमारा ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा।
देखिए क्वेश्चन टू क्या है, who is fourth to the right of R, R के फोर्थ राइट में कौन है? तो हम देखते हैं ये हमारा आर है और आर का फेस सेंटर की ओर है, तो उसका राइट इधर होगा और इसके फोर्थ राइट में first, second, third, fourth, fourth में क्या आ रहा है हमारा डी, हमारा क्या आ रहा है डी, तो हमारा ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन डी डी। उसके राइट फोर्थ राइट में आर के कौन है, डी है हमारा, देखिए यहाँ पे डी है, ये आर है, आर का फेस सेंटर की ओर है और उसके fourth right, first second third fourth right इधर आएगा और ये हमारा क्या आ गया डी, आर से फोर्थ राइट हमारा डी। नेक्स्ट हमारा क्या है, who is second to the left of N, N के सेकंड लेफ्ट में कौन होगा? तो एन हमारा यहाँ है, एन का फेस सेंटर की ओर है, तो एन का लेफ्ट इधर होगा और राइट इधर होगा। तो बात हो रही है सेकंड लेफ्ट में, फर्स्ट सेकंड लेफ्ट की और सेकंड में क्या आ रहा है ए, तो हमारा आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी हमारा आंसर होगा ए। नेक्स्ट है who is the immediate right of D, D हमारा यहाँ है और डी के इमीडिएट राइट में क्या होगा, तो डी का लेफ्ट इधर है और राइट इधर है, तो डी के इमीडिएट राइट में कौन आ रहा है एम, हमारा क्या आ रहा है एम, तो हमारा आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी हमारा करेक्ट आंसर होगा एम, क्योंकि डी हमारा यहाँ है और डी के इमीडिएट राइट में कौन है एम है।
नेक्स्ट है who sits between M and N. M और एन के बीच में कौन है? तो हमारा एम कहाँ है? यहाँ है, और एन हमारा यहाँ है। तो इन दोनों के बीच में क्या आ रहा है? डी आ रहा है। कौन आ रहा है हमारा? डी आ रहा है। तो ऑप्शन ए डी हमारा करेक्ट आंसर होगा। Who sits between M and N. M और एन के बीच में हमारा डी बैठा हुआ है, तो हमारा आंसर ए करेक्ट होगा। आज के लिए बस हम इतना ही करते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम और भी प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। Thank you so much.